द्रक्टर निवाज चादो को जिन्होंने आपकी डिमार्ट स्कॉर्ट से सुनी और लिखी भी और वह आग के सामने आपसे बादे दिग्री कॉलिज किष्टवाड के बच्चे आये हुएं जिन्होंने आपके यहां पे विजिट किया था बैक टू विलेज में आज उनी की दावत पे उनी के नियोते पे हम लोग इदर आज आये हैं इसमें उनकी तरफ से बताया गया था कि कुछ घर ऐसे हैं जहां पे की बच्चों की आलत बहुत खराब है माबाप भी जो है वो बच्चों का सही से ध्यान नहीं रख पा रहे हैं और जो रहने का घर वगरा है उसमें भी बेसिक फेसिलिटी भी नहीं है तो उसी को आज देखने के लिए हम लोग आए वैसे तो यह ब्लॉक दिवस का प्रोग्राम है लेकिन क्योंकि गाओ में खुछ आके देखना था इसलिए सेवा गाओ में आके आज कैम्प लगाया है इसमें जो पहली बात है पंचायद घर इंदरवा लेकी तो मुझे अभी एसीपी साहब ने बताया है कि अल्रेटी उसका पैसा आ गया है रिपेयर का और अगले एक महीने के अंदर उसको रिपेयर करा दिया जाएगा दूसरी जो बात है पानी की जो किल्लत है तो अभी हमारे साथ एडवली आए हुआ है पीएची डिपार्टमेंट के इन्होंने बात करी तो पता लगा कि टेंडर वगेरा इसका पूरा हो गया है और इसको इसी हफते अलोट्मेंट मिल जाएगा तो मेरे को पूरी उम्मीद है कि बहुत ही जल्द इसका काम चुरू हो के सभी लोगों को पानी की जो बहुत एक किल्लत रहती है और जरूरत है उसको निजात मिलेगी कि इसका टेंडर कैंसल हो जाता है और काम को बंद कर दिया जाता है उफीशली तो फिर आम इसमें additional पैसा दे के इस classroom को complete करा देंगे आप इसको जल्दी से जल्दी बता दो आप जितनी जल्दी बताएंगे उतनी जल्दी आम इसका पैसा दे पाएंगे अवेलबल है यह दो-तीन लाग का काम है इसको हम complete करा देंगे फिर इसमें अभी घर का लोगों ने लकडी का बताया है वो में एक बार डिपार्टमेंट से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से भी डिसकस कर लोगा लेकिन कई सारे ऐसे घर है जिनका पीए मेवाई में पहले नहीं आया हुआ था जो छूट गए थे तो मेरी सभी गाउं के अभी गाउं के सरपाइंच वार्ड मेंबर इमाम साहब सभी गाउं के एल्डर लोग आयो है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि पीए मेवाई का जो कैम्प हो रहा है जिसमें जो लोग छूट रहे थे जिनको पहले घर नहीं मिला है जिनका लिस्ट में नाम नहीं है आवा को अभी लोगों को अपना नाम देना है जरूर से दे दीजे क्योंकि उसके बाद हम लोग उस लिस्ट में नाम नहीं नहीं चड़ा पापाएंगे इसलिए इस मौके का पूरा फायदा उठाए जाए